श्री Radha Vallabh श्री हरिवंश। BankeBihari जी की एक रोचक कथा बहुत फेमस है, जरा सुनिएगा। एक बार BankeBihari मंदिर में एक विचित्र घटना घटी। वहाँ रोज भगवान को शयन कराते समय पानी और कुछ लड्डू रख दिए जाते थे। एक बार पुजारी इस सेवा को भूल गए, लड्डू रखना भूल गए। वहीं बाहर दुकान में जो लड्डू बेच रहे थे उनमें से एक दुकानदार कई वर्षों तक यही इच्छा करता था कि मैं तो यहाँ लड्डू बेच रहा हूँ, लेकिन कभी ना कभी BankeBihari मेरे पास भी आए, मेरे इस दुकान में आए, मैं उन्हें लड्डू खिलाऊं। भगवान उस भक्त के भाव को समझ गए। तो भगवान ने ही यही लीला कराई कि लड्डू वहाँ के सेवा पुजारी गोस्वामी जी रखना भूल गए रात को। बिहारी जी रात को, रात का समय है, ग्यारह बारह बजे का समय या फिर दस से बारह बजे का समय है, जब दुकान बंद हो रही होती है, उस समय वह पुजारी दर अपने दुकान को बंद करना चाह रहे थे। बस अंतिम अवस्था थी बंद करने की। तो एक छोटा सा नन्हा बालक आता है और कहता है कि वो लड्डू मुझे दे दो, मुझे लड्डू खाने हैं। बेटा वो लड्डू तो शायद ख़त्म हो गए हैं, देखता हूँ। तो चार लड्डू रखे हुए थे। तो उस दुकानदार ने लाला को कहा, ले लाला ये लड्डू ले ले। तो कितनी कीमत हुई इसकी? तो लाला ने कहा ये थोड़े से पैसे हुए, इतने हुए हैं। तो लाला ने कहा मेरे पास तो पैसा नहीं है, तुम ये मेरे कंगन रख लो, कल मेरे बाबा आएंगे उसे छुड़वा लेंगे। ये दोनों कंगन वो छोटे कान्हा वहाँ फेंक के चले गए। दुकानदार ने कहा नहीं नहीं बेटा इसे ले जा, मुझे कंगन नहीं चाहिए। लेकिन वो कंगन फेंक के चले गए छोटे लाला और लड्डू लेकर चले गए। अगले दिन जब पट खुलता है तब देखा जाता है कि भगवान का कंगन तो वहाँ से गायब है। पूरी खोज खबर हुई कि कहाँ गया कंगन, लेकिन कंगन नहीं मिला। यह बात बाहर दुकानदार को भी पता लग गई। अब दुकानदार सोचने लगा कि बिहारी जी स्वयं रात को मेरे पास आ। यह सुनकर, यह घटना को एहसास करके उस दुकानदार को बहुत ही आनंद प्राप्त हुआ। उसके आंखों से आंसू गिरने लगे और वह रोने लगा, कहने लगा कि मेरे भगवान मेरे पास आए थे, मैं पहचान ही नहीं पाया।
और उसने वो कंगन मंदिर में जाकर गोस्वामी जी को दिए और पूरी बात बताई। तो देखिए ठाकुर जी सबके मन के भाव को समझते हैं। यदि आपका भाव सच्चा है, उनसे प्रेम करने वाला है, तो एक ना एक दिन भगवान आपके भाव को पूरा करते हैं। देखिए गोपीजनों के जो जो भाव थे, भगवान ने उस रूप में उनकी इच्छाएं पूरी की। गोपीजन चाहती थी कि मेरे घर में भी लाला आए, वो माखन चुराएं, उनको माखन चुराते हुए मैं देखूं, फिर बाद में उनको माखन खाते हुए मैं देखूं, फिर बाद में उनके हाथ को पकड़कर, उनकी चोरी पकड़कर मैं उनको डांटूं, उनको अपने गोदी में रखूं, उनको सहलाऊं दुलराऊं। इस तरह के भाव होते थे। तो जैसा भाव गोपियां करती थी, हमारे प्रभु वैसा ही उनकी साथ चेष्टा करते थे। तो भगवान भाव के भूखे हैं, आप भी भगवान को भाव से रिझाओ। कोई सेवा वस्तु पदार्थ से नहीं, भगवान भाव से जीतते हैं। वस्तु पदार्थ केवल भाव से अगर आप अर्पित कर रहे हो, प्रेम से अर्पित कर रहे हो, तो भगवान उसे जरूर पाते हैं। भगवान आपकी इच्छा पूरी करते हैं जब वह आपके सच्चे भाव को समझ जाते हैं। तो भाव से भगवान की सेवा करो, प्रेम करो। जय जय Radha Vallabh, श्री हरिवंश, श्री वृंदावन, श्री वंजन। जय जय श्री राधा, जय जय श्री राधा।